दिल ने कर लिया एतबार, हमको हो गया तुमसे प्यार।
उन्होंने सोनिया बनकर लोगों का दिल लूटा तो कभी सकीना के रूप में अपना जादू चलाया। बात हो रही है उस हीरोइन की जो प्रीति जिंटा और सुष्मिता सेन के एक्स बॉयफ्रेंड को भी नहीं छोड़ा। जब उनके घरवाले इस रिश्ते के लिए नहीं हुए राजी तो एक्ट्रेस ने अपने माता-पिता पर ही मुकदमा ठोक दिया था। नमस्कार दोस्तों, आज हम अमीषा पटेल की लव लाइफ जानेंगे। सबसे पहले उन्होंने सिनेमा से कहो ना प्यार है कहा तो हर कोई उनके लिए दिल लुटाने को तैयार हो गया। फिर उन्होंने गदर एक प्रेम कथा लिखकर फैंस को अपना हमराज बनाया तो लोग आपकी खातिर कुछ भी करने को मजबूर हो गए। दरअसल हम बात कर रहे हैं अमीषा पटेल की, जिन्हें आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है। उन्होंने अपनी अदाकारी से जितनी सुर्खियां बटोरी, उससे ज्यादा अपनी निजी जिंदगी की वजह से चर्चा में रही। कहो ना प्यार है, हमराज और गदर जैसी सुपरहिट फिल्में देने वाली अमीषा पटेल 48 साल की हो चुकी है, लेकिन इस उम्र में भी उन्होंने खुद को इस कदर फिट रखा है कि नई नवेली हीरोइन भी शर्मा जाएं। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि अमीषा ने अपनी जिंदगी में कई लोगों को डेट किया, लेकिन एक्ट्रेस अब तक शादी की दहलीज तक नहीं पहुंच पाई। अमीषा पटेल की रिलेशनशिप की बात करें तो वह प्रीति जिंटा के एक्स बॉयफ्रेंड नेस वाडिया को भी डेट कर चुकी है। कहा जाता है कि दोनों काफी समय तक एक साथ रहे, लेकिन यह रिश्ता परवान नहीं चढ़ सका और दोनों अलग हो गए। इसके बाद अमीषा पटेल का नाम सुष्मिता सेन के एक्स बॉयफ्रेंड और फेमस डायरेक्टर विक्रम भट्ट के साथ जुड़ा। फिल्म आप मुझे अच्छे लगने लगे की कास्टिंग के दौरान अमीषा की मुलाकात डायरेक्टर विक्रम भट्ट से हुई। फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों बेहद करीब आ गए। विक्रम शादीशुदा थे, लेकिन अमीषा ने इसकी परवाह तक नहीं की। विक्रम के साथ रिश्ते को लेकर अमीषा ने अपना करियर तक दांव पर लगा दिया था। वहीं जब उनके घरवाले इस रिश्ते के लिए राजी नहीं हुए तो एक्ट्रेस ने अपने माता-पिता पर ही मुकदमा ठोक दिया था। हालांकि साल 2008 के दौरान अमीषा पटेल और विक्रम भट्ट का ब्रेकअप हो गया। वीडियो में बस इतना ही। पूरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। ऐसा और वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।